ऐसा प्रधानमंत्री मिलना भारत के इतिहास में संभव नहीं है। 2000 वर्षों में नहीं कोई संभव कि ऐसा प्रधानमंत्री मिले कि धर्म को इतना एक शंकराचार्य से बढ़ के भी आगे इन्होंने करके दिखाया कि बाबा भोलेनाथ साक्षात दूसरे रूप में काशी में आया, वो मो-, narendra modi हैं। मैं खुद कह रहा हूं कि narendra modi को बाबा विश्वनाथ के रूप में देखिए, वो पाएंगे कि बाबा विश्वनाथ साक्षात वही हैं।
क्योटो वाले कहेंगे कि हम काशी जैसा चाहते हैं क्योटो को। इतना, आ, मैंने अब कहने ना अद्भुत नज़ारा है यहाँ का, और इतना मैंने बम बम पूरा बनारस बोल रहा है और सारी दुनिया इस क्रेज को देखने के लिए आएगी। ऐ-, ऐसा करना मोदी और केवल मोदी जी के बस की चीज़ थी।
मोदी जी यहाँ के सांसद और भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री हैं। शायद ही कोई ऐसा प्रधानमंत्री हो जो काशी के लिए इतना कभी सोचा।
Modi इज Modi, Modi का कोई विकल्प नहीं है, ठीक है।
मोदी जी का कोई विकल्प नहीं।
विकल्प नहीं, मोदी भगवान है और कैलाश तो स्वर्ग है, हमको तो शिव मिल गया, ठीक है, शिव मिल गया। हाँ।
प्रधानमंत्री जी ने जो यहाँ पे कार्य किया है उसके लिए कोई मतलब कल्पना से भी बढ़ के ऊपर का कार्य है। कोई उम्मीद नहीं किया था कि आज काशी विश्वनाथ जी को मैं इस रूप में देख सकते हैं।
मेरा तो एक ही चीज कहना है, उत्तर प्रदेश अब बनता जा रहा है उत्तम प्रदेश।
आपका क्या नाम है सर?
मेरा नाम पी एन सिंह है।
पी एन सिंह जी, कहाँ से हैं सर आप?
बनारस से हूँ।
बनारस से ही हैं?
हाँ।
अच्छा, बनारस का विकास बताइए, क्योंकि आपने काफी साल यहाँ पर निकाले हैं, आपने देखा होगा गलियां, और जैसे अभी विकास की बात हम कर रहे हैं, कैसा है डेवलपमेंट?
तो विकास का तो पूछिए ही मत। बनारस कोने कोने में जो विकास हुआ इसकी हम लोग कल्पना ही नहीं किए थे कभी। आज यहाँ अगर कभी आप ही आई रही हों तो ये देख रही होंगी यहाँ का नज़ारा। काशी एक सांस्कृतिक नगरी है और विश्व की सबसे पुरातन नगरी है। यहाँ भगवान भोलेनाथ के लिए हम लोग दर्शन करने के लिए यहाँ जाते थे तो जो व्यवस्था थी, आज तो उस व्यवस्था में इतना अमूलचूल परिवर्तन हो गया है कि अब पूरा मन गदगद है। और ये सब then है मोदी जी की। मोदी जी यहाँ के सांसद और भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री हैं। शायद ही कोई ऐसा प्रधानमंत्री हो जो काशी के लिए इतना कभी सोचा। और ये मोदी जी हैं जिनके नेतृत्व में बनारस ही नहीं पूरा देश, आज पूरा भारत का जो विश्व में नाम है वो केवल मोदी जी के कारण है।
आप कह रहे हैं कि काशी में इतना डेवलपमेंट हुआ है, इतना विकास किया है मोदी जी ने, लेकिन AkhileshYadav तो क्रेडिट खुद ले रहे हैं, कह रहे हैं काशी की नींव हमने रखी थी, योगी सरकार मोदी सरकार तो सिर्फ रिबन काटने का काम कर रही है।
ऐसा है, ऐसा है, अखिलेश हो या राहुल हो, ये लोग केवल ऐसे ही बोलते रहेंगे।
प्रमाण भी दिखा दूंगा।
ये फीता अब उन्हीं का काटा हुआ है। अरे फीता काटे थे तो बनवाए क्यों नहीं? केवल फीता ही काट काट के वोट मांग रहे थे। ये सब केवल जातिवाद की राजनीति करेंगे, कुछ इधर उधर की समाज को बांटने वाली राजनीति करेंगे। तो वही स्थिति Rahul Gandhi की है। Rahul Gandhi की आप कल सुन लिए, वो बोल रहे थे हिंदू और हिंदुत्व, जिन
हिंदूवादी कह रहे थे, हिंदूवादी अलग है, हिंदू राष्ट्र।
उनको ये भी पता नहीं कि जो हिंदू होगा वो हिंदूवादी होगा ही, हिंदुत्व उसमें होगा ही। तो जो कृष्ण को किशन बोल रहा है, जिसको कुछ पता ही नहीं गीता का, वो शायद एक श्लोक सुना दें तो मैं समझता हूँ कि हाँ वो कुछ पढ़े, वो केवल बोलना है, कुछ करना धरना है नहीं। इसीलिए जनता ने उनको हमेशा के लिए नकार दिया, अब की वो साफ ही हो जाएंगे।
हाँ, तो अब, अब मतलब उनकी उम्मीद नहीं है?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
तो योगी जी फिर से आएंगे क्या?
हाँ, मोदी और योगी फिर से आएंगे और पूर्ण बहुमत से आएंगे। हाँ।
क्या? हाँ जी बोलिए।
हाँ मैडम, मुझे ये कहना है कि कुछ वर्षों पहले मोदी जी आए थे, उन्होंने कहा कि हम काशी को क्योटो बनाएंगे, और मुझे इस बात का गर्व है कि क्योटो वाले कहें कि हम काशी जैसा चाहते हैं, क्योटो वाले कहेंगे कि हम काशी जैसा चाहते हैं क्योटो को। इतना मैंने अब कहने ना अद्भुत नज़ारा है यहाँ का, और इतना मैंने बम बम पूरा बनारस बोल रहा है, और सारी दुनिया इस क्रेज को देखने के लिए आएगी। ऐ-, ऐसा करना मोदी और केवल मोदी जी के बस की चीज़ थी। ये लफाज, चाहे वो Rahul Gandhi हों या अखिलेश हों, इन लोगों के लिए लफाजी का कोई ठिकाना नहीं। ये कुछ करने वाले नहीं हैं, इनको तो वोट चाहिए, और वोट नहीं, जनता उन्हें चोट देगी। जनता उन्हें वोट नहीं देगी, चोट देगी। और ये योगी और मोदी का जो जो, जो जुगल जोड़ी है ना, यह विश्व कीर्तिमान कायम करेगी हर क्षेत्र में, आध्यात्मिक क्षेत्र में, सांस्कृतिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में, कोई भी क्षेत्र अछूता नहीं रहेगा। हिंदुस्तान गर्व से कहेगा, हम सारे लोग कहेंगे, हम गर्व से कहेंगे हम हिंदू हैं। जय मोदी, हर हर महादेव।
हम कमरूप मठ में रहता है, आर एस एस का लड़का था, तो हम जो बोलता है Modi is Modi, Modi का कोई विकल्प नहीं है, ठीक है, विकल्प नहीं, मोदी भगवान है और कैलाश तो स्वर्ग है, हमको तो शिव मिल गया, ठीक है, शिव मिल गया।
मोदी जी का कोई विकल्प नहीं है। शिव मिल गया।
हाँ, और हर हर में महादेव है, तो हर हर महादेव। नमस्ते माँ जी, नमस्ते।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप भी कुछ बोलना चाहेंगे, क्या कहेंगे इस पर जो अखिलेश कह रहे हैं?
अखिलेश के बारे में तो मैं नहीं कुछ कहूँगा, लेकिन प्रधानमंत्री जी ने जो यहाँ पे कार्य किया है उसके लिए कोई मतलब कल्पना से भी बढ़ के ऊपर का कार्य है। कोई उम्मीद नहीं किया था कि आज काशी विश्वनाथ जी को मैं इस रूप में देख सकते हैं, समझ रहे हैं, कोई कल्पना नहीं किया था कि इस तरह का रूप हमें देखना पड़ेगा और इतना सुगम, सुगम दर्शन,
पहले कभी कल्पना नहीं की थी। आप लोग उम्मीद छोड़ दिए थे क्या कि कोई सरकार नहीं कर पाएगी?
कोई एकदम बिल्कुल उम्मीद नहीं था। बिल्कुल ये मोदी जी के आने पर संभव हुआ है कि इस, अ, सपना को साकार किए हैं मोदी जी, जो 500 हजार साल से ये मामला ऐसे पड़ा हुआ था, इसको उन्होंने आकर के साकार किया है। इसके लिए मोदी जी ने जो भी किया है, जितना कहा जाए उनकी तारीफ में जो भी शब्द बोला जाए वो कम है।
तो चाहते हैं मोदी जी बने रहने चाहिए।
बिल्कुल बने रहे और पूरे विश्व पटल पर चमकते रहे मोदी जी।
देखिए मैडम, ये देखिए मेरे नजरिया है कि सारे मकानों का जो रंग है एकदम पूरी गोदवरिया चौराहे से लेके पूरी ऐसा कभी नहीं हुआ। मैं तो 25-30 वर्षों से काशी में हूँ, लेकिन एकदम रंग गया बाबा भोलेनाथ के रूप में एकदम रंग गया। आज जो धाम है एकदम गंगा, जो दर्शन है नमामि गंगा, वो कहें उसको साकार करके दिखा दी कि उस धाम में बैठिए गंगा का दर्शन कीजिए। उन्होंने कहा था कि माँ गंगा ने बुलाया है, इस पर विपक्ष भी कमेंट करते थे कि गंगा ने बुलाया है उनको, गंगा काशी की जनता ने। माँ गंगा का ही अद्भुत ये बेला है कि सारों चारों तरफ एकदम गंगा की लहरें देखिए, एकदम एक डिजाइन में पूरी शहर दिखाई दे रहा है बाबा भोलेनाथ। काशी के सप्तपुरी में हम लोग हैं, आज पूरी दुनिया ये टूटी है। देखिए ये Assam से आए हुए हैं, ये तमाम दुनिया के कोने कोने से लोग आए हैं। ये सनातन धर्म आवाज़ हो रहा है कि नहीं कोई प्रधानमंत्री काल भैरव में दर्शन लेके उनकी अनुमति से बाबा विश्वनाथ में आओ गंगा से होते हुए स्वयं लाएंगे इसमें दर्शन। ऐसा कोई प्रधानमंत्री नहीं कि किसी धर्म में जाता हो, किसी आस्था में जाता हो। इन्होंने भारत में जो आध्यात्मिक गुरु कहने फर्ज है उन्होंने निभाया है कि नहीं, वास्तव में धर्म गुरु के क्षेत्र में भारत ही है और दुनिया का यही देगा संस्कृत और संस्कार दुनिया को रहने और ढहने का, और कोई नहीं दे सकता है इनके अलावा। ऐसा प्रधानमंत्री मिलना भारत के इतिहास में संभव नहीं है। 2000 वर्षों में नहीं कोई संभव कि ऐसा प्रधानमंत्री मिले कि धर्म को इतना एक शंकराचार्य से बढ़ के भी आगे इन्होंने करके दिखाया कि बाबा भोलेनाथ साक्षात दूसरे रूप में काशी में आया, वो मो-, narendra modi हैं। मैं खुद कह रहा हूँ कि narendra modi को बाबा विश्वनाथ के रूप में देखिए, वो पाएंगे कि बाबा विश्वनाथ साक्षात वही हैं जो आज काशी का एकदम बम बम बोल रहे हैं, हर हर महादेव हर हर महादेव नारा लग रहा है। और सारी काशी की जनता जुटी हुई है और पूरा दीप मालाओं के साथ उनका शाम को स्वागत होगा पूरी शहर में। हर घर दीपावली मनाएगा, जैसे अयोध्या में राम आए थे वैसे काशी में आज भगवान के रूप में स्वयं मोदी जी आ रहे हैं। हम सबको बड़ी लहर है, बहुत लहर, बहुत लहर है। आपके चैनल को धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं कि बहुत जो है आज की लहर पूछना नहीं है किसी का। जिस, जिस फर्श पर खड़े हैं आज से ऐसा फर्श नहीं था, ऐसा रूप रंग नहीं था, अब बाबा का धाम ऐसा नहीं था। सारे प्रधानमंत्री दुनिया के चले गए, जिसलिए बाबा का धाम यहाँ कोई फैक्ट्री नहीं है, लेकिन सारे दुनिया के लोग पर्यटक आते हैं। आकाशी बम बम बोल रहा है, सारे पर्यटक स्थल एकदम भर जाते हैं, होटल भर जाते हैं।
जितने प्रधानमंत्री आए किसी ने कभी हमारे जो श्रद्धालुओं के जो पर्यटक वाले स्थल रहे हैं, हमारा जो काशी विश्वनाथ का मंदिर है, किसी ने ध्यान नहीं दिया।
नहीं, किसी ने नहीं ध्यान दिया है। जिसका हम विश्व गुरु बनते हैं, पूरे हमेशा से विश्व गुरु हैं, उसको एकदम नवीनीकरण कर दिए। उसका आज सबके अंदर एकदम जोश भरा हुआ है, जिसके लिए हम पूजनीय है सदियों से, हजारों वर्ष, वेद पुराण शास्त्र से लेके वो किसी देश में नहीं होता है। भले भौतिक जगत को लेकर पश्चिमी देश है, लेकिन अध्यात्म के लिए हमारे ही गुरु है। आते हैं लोग, जो काशी का नज़ारा विश्व गुरु में जो शाम का दी-, यहाँ रोज आरती होती है, वो भव्य स्वागत देखने के लिए स्वयं इन्होंने विदेशों के, जापान से प्रधानमंत्री आए, अमेरिका के प्रधानमंत्री आए, देखा है कि देखिए भारत की जो काशी वास्तव में है कि जब जब मस्त काशी के लोग रहते, खा कर पी कर इस तरह से काशी मस्त, तो वास्तव में काशी मस्त है, मस्त है, मस्त है, जीवन धन और मस्त है।
काशी मस्त है। चलिए, तो मोदी जी के आने से और मस्त है।
देखिए हम लोग मस्त एकदम है ही हैं।
चलिए, आप मुझे ये बताइए, यहाँ पर आपको विकास लगता है? पहले दर्शन करने जब आते थे तो पहले कैसे हालात हुआ करते थे और अभी अभी कैसे हैं?
नहीं, पहले से बहुत साफ सफाई में सब कुछ में प्रोग्रेस बहुत ज़्यादा है।
हम्म, साफ सफाई में प्रोग्रेस है।
हाँ। हाँ हाँ है है।
पहले पहले नालियाँ खुली मिलती थी, गंदगी मिला करती थी आपको, अभी सब सही है।
अभी नहीं है, अभी सब सही है। हाँ।
आप क्या कहेंगे मैडम इस पे?
हाँ सही है, बहुत अच्छा सही है।
सब कुछ सही है? आपका क्या कहना है?
मेरा तो एक ही चीज़ कहना है, उत्तर प्रदेश अब बनता जा रहा है उत्तम प्रदेश।
उत्तम प्रदेश बनता जा रहा है। अच्छा, पहले पहले आपको दिखता था कि गलियां छोटी हुआ करती थी, अभी ये जो गली चौड़ी कर दी है, इससे कुछ परेशानी तो नहीं होती आने जाने में?
जी जी, बिल्कुल परेशानी नहीं होती है क्योंकि फुटपाथ का भी चौड़ाई जो है बढ़ाया गया है और प्रॉपर उसका ध्यान रखा जाता है। सड़कें आप देखेंगे कि बहुत जगह का जो कच्ची सड़क थी वो भी बहुत डेवलप हो गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी पूरा वो छिड़का गया इंसेक्टिसाइड्स, जिससे कि मच्छर ना लगे। पास में ही आपका विश्वनाथ मंदिर है, आप देख सकते हैं उसका भी।
जी जी जी
आज के लिए हम लोग को दर्शन करने मिल नहीं रहा है क्योंकि हम लोग के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी आ रहे हैं, लेकिन जब भी हम लोग दर्शन करने जाते हैं प्रॉपर एकदम अच्छे से दर्शन हो जाता है, जो कि पिछले कुछ सालों से नहीं होता था।
जी जी, नहीं होता था पिछले सालों में।
जी
पिछले सालों में और सरकारों ने ध्यान नहीं दिया था कि इस चीज़ पर कि गंदगी है, गलियां छोटी हैं, श्रद्धालु अंदर नहीं जा पाते हैं, भीड़ हो जाती है।
जी,
पिछली सरकारों में नहीं ध्यान दिया जा रहा था, मोदी सरकार दे रही है
जी। मोदी सर मोदी सरकार नहीं, अब की जो गवर्नमेंट आई है, गवर्नमेंट का जो स्कीम्स है उसके द्वारा ये सब प्रतीत हो रहा है।
ये सब प्रतीत हो रहा है। तो आप खुश हैं Modi Government से?
Modi Government से नहीं, हम जय श्री राम से खुश हैं।
जय श्री राम से खुश।
जय श्री राम, जय महाकाल।
चलिए ठीक है। आप आप क्या कहेंगे इस पर, आपका क्या कहना है? सुधार हुआ बनारस में?
बहुत सुधार हुआ मैम, I am happy क्योंकि बहुत हैप्पी क्योंकि मोदी सरकार आने से हम लोग बहुत संतुष्ट हैं यहाँ पे।
हैप्पी? हम्म, पहले पहले के क्या हालात थे बनारस और काशी के?
पहले से मैम अभी देखना मिलता है दो तीन साल के अंदर बहुत सुधार आया है यहाँ पे। जो गंगा जी घाट है, जो यहाँ पे दर्शन होता है, पहले से बहुत हमको बहुत खुशी मिलती है यहाँ पे आने से बाद, क्योंकि हम भी बिलोंग करते हैं गुजरात से, यहाँ पे फर्स्ट टाइम है, बट बहुत अच्छा लगा मुझे।
हम्म
मेरा मनोज कुमार गुप्ता नाम है।
अच्छा, आप क्या कहेंगे, सफाई का विकास हुआ यहाँ पर?
सफाई तो बहुत हुआ है, पहले से बहुत सफाई हुआ है। अब तो जैसे कि जो है कि नाली फाली में जो पहले पानी नहीं है, मच्छर लगते थे, अब वो पानी नहीं है ना मच्छर है, और साफ़ सफाई है, चूना उना छिड़का जा रहा है, हर जगह साफ़ सफाई है, ऐसा कोना नहीं है जहाँ सफाई नहीं हुआ हो।
अच्छा, बनारस में काशी में ऐसा कोना नहीं है जहाँ सफाई नहीं है?
हर जगह सफाई हो रहा है, सफाई के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है।
ध्यान दिया जाता था, पहले नहीं ध्यान दिया जाता था,
पहले बहुत कम ध्यान दिया जाता था, कहने पर भी लोग सफाई नहीं करते थे, अब तो जो है एक फ़ोन पे ही सफाई हो जाता है।
एक फोन पे ही हो जाता है।
यहाँ पर एक बार झाड़ू लगता है, रात दिन भर में चार बार झाड़ू लगता है, चार बार झाड़ू लगता है, चार बार झाड़ू लगता है।
चार बार झाड़ू लगता है, पहले एक बार लगता था।
एक बार लगता है, वो भी लगता है, कभी नहीं लगता, अब चार चार बार झाड़ू लगता है।
तो अब सफाई ज़्यादा रहने लगी।
बहुत ज़्यादा सफाई रहने लगी।
चलिए, तो मोदी सरकार से खुश हैं आप?
बहुत ज़्यादा खुश हैं।
फिर से आनी चाहिए मोदी जी?
मोदी है, फिर से हैट्रिक करनी चाहिए, हैट्रिक हैट्रिक।
हैट्रिक। अच्छा, योगी जी कर पाएंगे 2022 में?
और ज़रूर कर पाएंगे, ज़रूर करेंगे।
करेंगे।